Hello friends, welcome to Sarkari Result Adda. दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे IBPS clerk के एग्जाम पैटर्न की। अगर आप IBPS clerk का एग्ज़ाम देने वाले हैं या इसकी तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो में इसके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी। साथ ही इसके ऑफिशियल पीडीएफ को आप JobSuru डॉट कॉम से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो इसमें आपका रिटन एग्जाम होगा जो कि दो चरणों में होगा। सबसे पहले आपका प्रीलिम्स रिटन एग्जाम होगा और जो लोग प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन पास कर लेंगे उनका मेंस एग्जामिनेशन होगा। तो अब बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो सबसे पहले अगर प्रीलिम्स की बात करें तो इसमें आपसे इंग्लिश लैंग्वेज से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, न्यूमेरिकल एबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और रीजनिंग एबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आपसे इंग्लिश लैंग्वेज से 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, न्यूमेरिकल एबिलिटी से 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वहीं पर रीजनिंग एबिलिटी से भी 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और टोटल 100 नंबर का पेपर होगा, प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा और 60 मिनट का समय दिया जाएगा इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए। इंग्लिश लैंग्वेज के लिए आपको 20 मिनट का समय दिया जाएगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए 20 मिनट का समय दिया जाएगा और रीजनिंग एबिलिटी के लिए 20 मिनट का समय दिया जाएगा। प्रत्येक टॉपिक को आपको 20 मिनट में सॉल्व करना होगा। तो जो लोग रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे उनको मेंस एग्जामिनेशन में बुलाया जाएगा। इसमें आपसे जनरल तथा फाइनेंशियल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रीजनिंग एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल आपसे 190 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपसे जनरल अवेयरनेस और फाइनेंशियल अवेयरनेस से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जनरल इंग्लिश से आपसे 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वहीं पर रीजनिंग एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इंग्लिश को छोड़ के सभी टॉपिक से आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और नंबर्स की बात करें तो जनरल तथा फाइनेंशियल अवेयरनेस से आपसे 50 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा। इसी तरह जनरल इंग्लिश से 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और रीजनिंग एबिलिटी तथा कंप्यूटर एप्टीट्यूड से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 60 नंबर के होंगे और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 50 नंबर के होंगे। टोटल 190 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन जो है आपके 200 नंबर के होंगे। क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए आपको 160 मिनट का समय दिया जाएगा, जिसमें जनरल तथा फाइनेंशियल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश के टॉपिक को सॉल्व करने के लिए 35-35 मिनट का समय दिया जाएगा। रीजनिंग एबिलिटी तथा कंप्यूटर एप्टीट्यूड और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के टॉपिक को सॉल्व करने के लिए 45-45 मिनट का समय दिया जाएगा। अगर लैंग्वेज की बात करें तो इसमें क्वेश्चन जो है आपके जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे, लेकिन इंग्लिश का पेपर आपका इंग्लिश लैंग्वेज में ही आएगा। तो ये था IBPS clerk का एग्जाम पैटर्न। अगर आप IBPS clerk 2021 या 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लें। इसके अलावा अगर इससे रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।